हार्दिक पांड्या मुंबई इंडियंस के कप्तान बनते ही फेकू पांड्या बन चुके हैं। आपने ठीक सुना। दरअसल हार्दिक पांड्या अपनी बढ़ाई करते हुए इतना कुछ भूल गए कि वो उसमें रोहित शर्मा और कायरन पोलार्ड के क्रेडिट को अपना क्रेडिट बता बैठे। क्या है पूरा मामला, हम आपको बताते हैं। दरअसल हार्दिक पांड्या एक इंटरव्यू दे रहे थे स्टार स्पोर्ट्स को, जहां उन्होंने अपने सबसे पहली आईपीएल टीम, यानी कि जब उन्होंने सबसे पहले मुंबई इंडियंस के लिए आईपीएल खेलना शुरू किया था 2015 में, उसकी कुछ यादें साझा की। इंटरव्यू में जब हार्दिक पांड्या से पूछा गया कि उनके लिए वो सीजन कितना खास था, तो उन्होंने बताया कि वो सीजन बहुत इंपॉर्टेंट था और उस सीजन में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और वो सीजन वो जिंदगी भर याद रखेंगे। लेकिन इसी दौरान वो झूठ बोल गए। उन्होंने कहा कि पहले क्वालिफायर और फाइनल मुकाबले, यानी कि दोनों ही नॉकआउट मुकाबलों में उन्होंने बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी की थी, जिसके लिए उन्हें मैन ऑफ द मैच मिला था, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। दरअसल 2015 के पहले क्वालिफायर में जो मुकाबला Chennai Super Kings versus Mumbai Indians के बीच खेला गया था, उसमें मुंबई ने 25 रनों से मुकाबला जीता और मैन ऑफ द मैच मिला था कायरन पोलार्ड को। और जो फाइनल मुकाबला खेला गया था, जो कि जीता था मुंबई इंडियंस ने Chennai Super Kings से ही, उसमें भी रोहित शर्मा का तूफानी अर्धशतक था, जिसके लिए man of the match Rohit Sharma को मिला था। लेकिन हार्दिक पांड्या जोश जोश में ये बोल गए कि दोनों ही नॉकआउट मुकाबलों में उन्हें मैन ऑफ द मैच दिया गया था, तो थोड़ा सा हार्दिक पांड्या फेकू पांड्या बन गए थे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या को इस बार मुंबई इंडियंस की टीम ने दोबारा अपने टीम में शामिल किया और ना सिर्फ शामिल किया बल्कि कप्तान भी बनाया है और इस बार रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। आपकी क्या राय इस खबर को लेकर हमें कॉमेंट करके बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।